Hey guys welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं kurti के चाक के लिए बॉर्डर का एक सिंपल और सुंदर सा design बना रही हूँ। इसके साथ ही इस बॉर्डर को चाक के ऊपर अटैच करने का एक बहुत इजी तरीका भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कपड़े की दो पट्टियाँ काट ली हैं। एक पट्टी की चौड़ाई मैंने दो इंच ली है और एक की मैंने तीन इंच ली है और दोनों पट्टियों की लंबाई मैंने 44 इंच ली है। तो सबसे पहले हम कपड़े की चौड़ी वाली पट्टी के ऊपर Lace इस तरीके से रखेंगे कि कपड़े की पट्टी की राइट साइड और Lace की रॉन्ग साइड एक दूसरे को फेस करे। हमें इस तरह की डबल एजिंग वाली Lace लेनी है जिसके बीच में जालीदार design होता है। यह आपको अलग अलग पैटर्न्स में मार्केट में मिल जाएगी। इस Lace की बिल्कुल किनारी पर हमें सिलाई लगानी है बहुत ही सफाई से। तो इस तरीके से हम इसकी बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगा लेंगे। अब हम इसे इस तरह से फ्लैट करेंगे और कपड़े की पट्टी को इसके ऊपर मोड़कर एक सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, ये Lace की सीधी तरफ है और इस तरह से हमें कपड़े को मोड़कर इसकी किनारी पर सिलाई लगा देनी है। इससे Lace की किनारी वाला भाग कपड़े के नीचे दब जाएगा और सिर्फ जाली वाला भाग जो इसके अंदर बना हुआ है pattern वो ही विजिबल रहेगा। तो इस तरह से हमें कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है। बिल्कुल सीधी सीधी सिलाई यहाँ पर हमें लगानी है, बहुत ही सफाई से। इस तरह इस तरीके से Lace को अटैच करने के बाद हम इसकी किनारी पर भी सिलाई लगा लेंगे ताकि ये पट्टी बिल्कुल अच्छे से फ्लैट हो जाए। तो इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद हम कपड़े की दूसरी पट्टी को Lace के दूसरे किनारे पर अटैच करेंगे। तो ये पट्टी की राइट साइड है और Lace की रॉन्ग साइड को पट्टी की राइट साइड पर इस तरीके से रखेंगे और फिर से हम इसकी किनारी पर एक सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाते हुए हमें Lace वाले भाग को नहीं खींचना है, जो नीचे वाला कपड़ा है उसे हम थोड़ा सा खींच सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद हम इसको भी सीधी तरफ इस तरह से मोड़ देंगे। ये देखिए, इस तरह से मोड़ देंगे और थोड़ी सी पतली यहाँ पर हम पट्टी बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने Lace की एक तरफ पतली पट्टी बनाई है और एक तरफ थोड़ी चौड़ी पट्टी बनाई है इस तरीके से।
फोल्ड करते हुए सीधी सिलाई लगाएंगे हम और बिल्कुल सफाई से इस पतली वाली पट्टी को भी Lace के साथ अच्छे से अटैच कर देंगे और Lace के दोनों किनारे पट्टी के नीचे दब जाएंगे। सिर्फ बीच वाला जालीदार pattern ही विजिबल रहेगा, जो कि बनने के बाद बहुत सुंदर लगेगा। तो इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद हम इसके किनारे पर भी सिलाई लगा लेंगे। बारीक वाली पट्टी के किनारे पर हमें बहुत ज़्यादा सफाई से सिलाई लगानी होगी, क्योंकि ये सिलाई बाहर की तरफ विजिबल रहेगी। तो इस तरीके से इस पट्टी को तैयार करने के बाद हम इसके ऊपर एक और Lace लगाएंगे। तो इसके ऊपर अटैच करने के लिए मैंने ये कटवर्क एम्ब्रॉयडरी वाली टिश्यू की Lace ली है। इस तरह की लेसेस भी आजकल बहुत इजीली मिल जाती हैं बाज़ार में, लेकिन अगर आपके पास ऐसी Lace नहीं है तो आप फैब्रिक ट्रायंगल्स भी बनाकर लगा सकते हैं वाइट कलर के फैब्रिक से, या फिर कोई भी अपनी पसंद की Lace लगा लीजिए यहाँ पर। तो Lace को हमें इस तरीके से रखना है, किनारी से थोड़ा दूरी पर ये pattern होना चाहिए Lace का, क्योंकि साइड से थोड़ा सा कपड़ा नीचे भी दब जाएगा। और हमें इस तरीके से Lace को रखना है कि किनारी से इसका जो फ्लोरल pattern है वो थोड़ा सा दूर रहे, ताकि इसका design चाक की पट्टी के नीचे ना दब जाए। तो इस तरीके से हमें इसके pattern को किनारी से थोड़ा दूरी पर रखना है और सीधी सीधी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, इस तरह से हमें बिल्कुल सफाई से इस Lace को किनारे पर अटैच कर लेना है, इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने इस Lace को अच्छे से अटैच कर लिया है। अब हम इस बॉर्डर को मेजर करेंगे। तो हमें इस बॉर्डर को यहीं से मेजर करना है जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी, क्योंकि पिछला हिस्सा चाक की पट्टी के नीचे दब जाएगा। तो ये देखिए, ये बॉर्डर हमारा दो इंच चौड़ा तैयार हुआ है। अब हमें इसके हिसाब से कमीज़ की कटिंग करनी है। तो ये मैंने हिप लाइन का निशान लगाया है, जो कि मैंने एक्चुअल हिप लाइन से दो इंच ऊपर लगाया है। हिप लाइन का फाइनल निशान हम बॉर्डर अटैच करने के बाद लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से चाक का निशान लगा कर रखा है और इस निशान से अंदर की तरफ हमें दो इंच पर निशान लगाने हैं, थोड़ी थोड़ी दूरी पर, क्योंकि हमारे बॉर्डर की चौड़ाई दो इंच है। तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पर निशान लगा लेंगे दो दो इंच के, और निशान लगाने के बाद एक सीधी लाइन से इन निशानों को आपस में जोड़ देंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ करने के बाद हम ऊपर से भी एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे अंदर की तरफ, इस तरह से। और अब यहाँ से हम 1.5 इंच की दूरी पर नीचे की तरफ एक निशान लगाएंगे और इस तरह से एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये pattern ड्रॉ कर दिया है। और अब हम तकरीबन आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ के एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दिया है और अब हम इसके कोने पर छोटा सा एक कट लगाएंगे। यहाँ पर हमें Kurti के फ्रंट और बैक वाले हिस्से को एक साथ रख के ही काटना है। तो यहाँ पर कपड़े की मैंने चार तहें की हुई हैं, जिसमें फ्रंट और बैक पार्ट दोनों हैं। तो इस तरीके से हम Kurti का एक पार्ट अलग कर लेंगे और जो हमने pattern यहाँ पर एक्स्ट्रा कट किया था उसे अंदर की तरफ मोड़ेंगे। कपड़े के उल्टी तरफ हमें अंदर की तरफ मोड़ना है और प्रेस लगानी है यहाँ पर इस तरह से। बिल्कुल सीधा सीधा हमें इसको फोल्ड करते जाना है और प्रेस करते जाना है। अगर आप बिगिनर हैं तो यहाँ पर कच्चा टांका भी कर सकते हैं। इस एरिया को फोल्ड करते हुए हमें ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि ये उरेब फैब्रिक है और उरेब जो कपड़ा होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होता है, तो हमें इसको बहुत ही केयरफुली फोल्ड करके प्रेस करना है। तो इस तरीके से हम यहाँ से अच्छे से प्रेस कर देंगे और इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी प्रेस कर लेंगे। और बिल्कुल इसी तरह से हम Kurti के पिछले हिस्से यानी बैक पार्ट को भी अच्छे से फोल्ड करके प्रेस कर लेंगे। और जो हमने बॉर्डर बनाकर तैयार किया था 44 इंच लंबा, उसे हम दो बराबर हिस्सों में काट लेंगे इस तरह से। और अब हम Kurti के चाक के ऊपर इस बॉर्डर को इस तरीके से लगाएंगे। बॉर्डर की किनारी से तकरीबन आधा इंच भाग हमें चाक या Slit के नीचे दबाना है और इस तरीके से बिल्कुल सीधी सिलाई हमें यहाँ पर लगानी है। अगर आप बिगिनर हैं तो आप पहले पिंस लगाकर बॉर्डर को अच्छे से अटैच कर लीजिए चाक के साथ और उसके बाद ही इसको सिलिए। ये देखिए, इस तरीके से हमें यहाँ पर बॉर्डर को तिरछे भाग में भी सिलना है।
बॉर्डर को हमें बिल्कुल सीधा रखना है और इस तरीके से यहाँ पर अटैच कर देना है। ये देखिए, चाक के एक हिस्से पर ये बॉर्डर अटैच हो गया है। अब हम Kurti के बैक साइड पर भी इस बॉर्डर को अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से Kurti के पिछले भाग वाले चाक पर भी हमें बॉर्डर को अटैच कर लेना है। तिरछे वाले भाग पर बॉर्डर अटैच करते हुए हमें बहुत ध्यान रखना है। ऊपर वाला कपड़ा बिल्कुल भी खींचना नहीं है, नहीं तो तिरछा कपड़ा थोड़ा बढ़ सकता है, जिससे बॉर्डर में फिनिशिंग नहीं आएगी और Kurti की फिटिंग भी ख़राब हो सकती है। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें Kurti के पिछले भाग वाले चाक पर भी बॉर्डर को अच्छे से अटैच कर लेना है और नीचे से एक्स्ट्रा बॉर्डर को कट कर देंगे। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने Kurti के अगले और पिछले भाग पर बॉर्डर को अच्छे से अटैच कर दिया है और हमारा एक चाक पर बॉर्डर अच्छे से लग गया है। इसी तरह से हम बाकी दो भागों पर भी बॉर्डर्स को अटैच कर लेंगे। अब हम यहाँ पर फिटिंग वाली सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से हम दोनों भागों को आपस में मिलाएँगे और एक रफ सिलाई लगा लेंगे पहले, ताकि ये अपनी जगह पर सेट हो जाए। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने चाक का निशान दो इंच ऊपर लगाया था, तो अब हम यहाँ पर दो इंच नीचे चाक का निशान लगा लेंगे इस बॉर्डर के ऊपर और अब हम कमर के निशान से इस निशान को मिला देंगे और अब यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। और ये देखिए, ये बॉर्डर हमारा अच्छे से अटैच हो गया है इसके ऊपर। अब इसके बीच में मैं एक टॉप स्टिच लगा लूँगी ताकि ये बिल्कुल पक्का हो जाए और यहाँ से ये फटे नहीं। तो यहाँ पर मैं एक बारीक बखिए से टॉप स्टिच लगा लूँगी और एक्स्ट्रा धागा मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। तो ये देखिए, ये बॉर्डर चाक पर बिल्कुल अच्छे से अटैच हो गया है। आप अपनी पसंद की किसी भी Lace का इस्तेमाल करके इस तरह का design अपने कुर्ते पर बना सकते हैं। आप चाहें तो ऐसा ही design अपनी Kurti की बाजू और ट्राउज़र पर भी बना सकते हैं। गले पे आप सिंपल बटन्स लगा सकते हैं और इसके साथ आप Lace के साथ मैचिंग का दुपट्टा कैरी कर सकते हैं। तो ये सूट बनने के बाद बहुत ही अच्छा लगेगा। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है।
तो guys thank you so much for watching. Bye bye.